नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल बॉलीवुड विद दीपक में फिरोज खान हिंदी सिनेमा के दिगजबिनेता जो स्टाइल आइकन के रूप में पहचाने जाते हैं दर्शक उनके लोग डायलोग डिलिवरी और अभीने के दिवाने रहे हैं फिरोज खान सत्तर और अस्सी के दर्शक के हैंसम हीरो माने जाते थे उन्हें बॉलीवुड का काव बॉई कहा जाता है बड़े शर्म की बात है कि तुम जैसे बहादुर को भी मेरे नाने के गम में शराब के सारा लेना पड़ा शम्मी कपूर एक हसमुक और मस्तमौला कलाकार कभी जंगली बनकर लोगों को हसाया तो कभी अपने अभीने से दर्शकों की आखों को नम किया अलग अलग अन्दाज होते हुए भी शम्मी कपूर और फिरोज खान अच्छे दोस्त थे क्या कारण था कि एक बर पार्टी में दोनों आपस में भिल्ड पड़े फिर जो उसके बाद हुआ क्या आप यकीन कर पाएंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आखिर क्या था किस्सा इससे पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें मीडिया रिपूर्ट्स के अनुसार ये घटना उन दिनों की है जब राज कपूर बॉबी फिल्म बना रहे थे लगबग पचास साल पहले की ये घटना उस दोरान की है जब राज कपूर ने फिल्म बॉबी का गाना मैं शायर तो नहीं इसके रिकॉर्डिंग की खुशी में एक पार्टी रखी थी इस पार्टी में शम्मी कपूर और फिरोज खान भी शामिल हुए थे इसी दोरान फिरोज खान दौरा किया गया एक मजाग शम्मी कपूर को बिलकुल पसंद नहीं आया और वो लड़ने पे उतारू हो गए मीडिया रिपूर्ट्स के अनुसार हुआ कुछ ही हो था कि फिल्म बॉबी के वक शम्मी कपूर काफी मोटे हो गए थे उनके वजन के साथ उनकी दाड़ी वगेर भी काफी बढ़ गई थी इसी पार्टी के दौरान फिरोज खान ने शम्मी कपूर को देखा तो वो हैरान रह गए उन दिनों फिरोज खान फिल्म दर्मात्मा की शूटिंग में वेस्त थे शम्मी कपूर के लुक को देखने के बाद फिरोज खान ने उनसे मजाक में कह दिया था कि इस फिल्म में वो उनके पिता का रोल निभा सकते हैं शम्मी कपूर साब को ये बात बुरी लग गई और वो फिरोज खान पर भड़क उठे बात तो ये भी कही जाती है कि दोनों के बीच पार्टी में जम कर लड़ाई भी हुई थी कहते हैं उस समय दोनों शराप के नशे में थे जिस कारण दोनों की लड़ाई हता पाई तक पहुँच गई बाद में लोगों को दोनों की लड़ाई छुडाने के लिए बीच में आना पड़ा दोनों को अलग अलग किया गया इसके बाद दोनों पार्टी छोड़कर अपनी अपनी गाड़ी में बैटकर वहाँ से चले गए लेकिन दोस्तों किस्सा यहीं खतम नहीं होता इस तरह की लड़ाई एक लंबी दूरियां बना सकती है लेकिन इन दोनों के बीच ऐसा नहीं हुआ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो उस राद दोनों पार्टी से अपने अपने घर जाने की बजाए हाजी अली पहुँच गए थे हाजी अली में जब दोनों ने एक दूसरे को देखा तो दोनों एक दूसरे के नजदीक आए आपस में बाते करने लगे दोनों बैठे और एक दूसरे को देखकर भावुक हो गए और फिर एक दूसरे के गले लगकर रोने लगे शम्मी कपूर उम्र में फिरोज खान से आट साल बड़े थे बाद में फिरोस खान ने धरमात्मा फिल्म में पिता के रोल के लिए प्रेमनाद को चुना फिल्म रिलीज हुई तो जबर जस्त कामयाब रही ये एक ब्लॉक बस्टर फिल्म साबीत हुई थी इसको प्रड्यूसर डारेक्ट फिरोस खान ने ही किया था शम्मी कपूर भी उसके बाद चरित्र किरदारों में ही नजर आए लेकिन उस वक्त बावनाओं में बहेकर धरमात्मा में फिरोस खान के पिता का किरदार उन्होंने ठुकरा दिया था फिल्म धरमात्मा में फिरोस खान, हिमामानी, रेखा, डैनी, फरिदा जलाल, मदनपूरी और प्रेमनाच जैसे एक्टर्स थे ये फिल्म 1975 में रिलीज हुई थी ये अफगानिस्तान में शूट की गई बॉली वुड की पहली फिल्म थी जो कि फिरोस खान के केरियर को नई उचाईों पर ले गई थी और एक प्रॉक्पस्टर मुवी साबित हुई थी और इसके साथ साथ इस फिल्म के गाने भी बहुत जबजस्त थे तेरे चेहरे में वो जादू है तुमने किसी से कभी प्यार किया है दोस्तो एक बार इसी तरह से फिल्म का विनौत खान्ना के साथ जगड़ा हो गया था और विनौत खान्ना ने फिल्म की मूवपर एक जोरदार तमाचा जड़ दिया था यहां तक कि फिरोज खान को 100 करोड का फाइदा भी हो गया था अगर आप यह जानना चाहते हैं कि यह पूरा खिस्सा क्या है तो आप मेरा यह वाला वीडियो जरूर देखें तो दोस्तों अंतिम तक मेरे साथ बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें आप देख रहेतें बॉलिवुड विद दीपर खुश रहें सलामत रहें